तीन अलग अलग गाड़ियां जब्त की गई हैं। शराब भारी मात्रा में जब्त किया गया है।
नमस्कार, आप देखना शुरू कर चुके हैं Live Cities को। मेरा नाम अभिषेक है। शराबबंदी वाले बिहार में लगातार हैरान कर देने वाली तस्वीरें आती है कि किस तरीके से शराब तस्कर नया नया हथकंडा अपनाते हैं और बिहार में शराब की खेप को ले आते हैं। बिहार में मद्य निषेध विभाग और पुलिस सख्ती के साथ शराब माफियाओं पर एक्शन में है, लेकिन इसके बावजूद कई शराब माफिया अनोखे अंदाज में और अनोखे तरीके से रिमॉडलिंग गाड़ियों की करा देते हैं और तहखाना बना दिया जाता है। कई बार देखा होगा ट्रक के अंदर तहखाना बना दिया जाता है, लेकिन एक कार पकड़ी गई तो उस कार में हर जगह तहखाना ही तहखाना था, उसकी रिमॉडलिंग की गई थी और पांच आदमी उस कार में बैठे हुए थे। UP के कुशीनगर के ये तस्कर हैं जो शराब लेकर बिहार में पहुंचे और बिहार में टेट्रा पैक की शराब बेचनी थी, लेकिन जब पुलिस ने जांच के दौरान पकड़ा तो पुलिस भी देखकर दंग रह गई और इस तरीके से कार को रिमॉडलिंग किया गया था कि हैरान कर देने वाली तस्वीरें सामने आई हैं। आपने देखा ही किस तरीके से ये हैरान कर देने वाली तस्वीरें हैं। पूरी कार को ही तहखाना बना दिया। UP के पांच तस्कर भी गिरफ्तार हुए हैं। फिलहाल पूछताछ कर आगे की कार्रवाई की जा रही है। वहीं गायघाट थाना क्षेत्र में अलग अलग इलाकों में बड़ी कार्रवाई भी की गई है। ट्रक से भी शराब बरामद की गई है और अलग अलग कार्रवाई में कई लोगों को गिरफ्तार किया गया है। फिलहाल उनसे पूछताछ कर आगे की कार्रवाई की जा रही है। क्या कुछ कह रहे हैं डी एस पी मनोज पांडे, पहले आप वो सुनिए।
जी बिल्कुल, गाय घाट थाना अंतर्गत मद्य निषेध जो कानून है उसका प्रभावी प्रभावी क्रियान्वयन सुनिश्चित करते हुए शराब माफियाओं के विरुद्ध इफेक्टिव कार्रवाई की गई है। तीन अलग अलग गाड़ियां जब्त की गई हैं। शराब भारी मात्रा में जब्त किया गया है और पांच व्यक्तियों की अरेस्टिंग की गई है। अग्रेतर कार्रवाई हम लोग सुनिश्चित कर रहे हैं।
एक कार भी पकड़ी गई है जिसमें तहखाना बनाया रखा है।
विशेष तरीके से तहखाना बनाया गया।
जी बिल्कुल, एक टाटा इंडिगो कार जब्त हुई है। उसमें तहखाना बनाते हुए उस गाड़ी की रीमॉडलिंग करते हुए इस विशेष प्रकार से उस गाड़ी को सुसज्जित किया गया है ताकि शराब अवैध शराब के परिवहन के क्रम में पुलिस को शराब जब्त करने में कठिनाई हो। लेकिन चूंकि आसूचना हम लोग को प्राप्त हुई थी, उसी प्राप्त आसूचना के आलोक में उस गाड़ी को जब्त किया गया है, शराब को जब्त किया गया है और गिरफ्तारी भी सुनिश्चित करी गई है।
जो लोग पकड़े गए हैं वो UP के तस्कर बताए जा रहे हैं।
जी बिल्कुल, कुशीनगर UP के रहने वाले हैं। उनका हम लोग जो भी फॉरवर्ड और बैकवर्ड लिंकेज है, स्थानीय शराब माफियाओं के साथ संपर्क है, उसको भी खंगालने का प्रयास कर रहे हैं।
कितने लीटर शराब थी और कितने लोग?
जैसा कि मैंने आपको बताया कि अलग अलग मात्रा शराब की बरामद हुई है। टाटा इंडिगो जो कार है उससे लगभग एक सौ उन्नीस लीटर शराब बरामद हुआ है, जबकि जो ट्रक है उससे एक सौ छियासी कार्टन शराब जब्त किया गया है। इस तरह से अलग अलग मामलों में शराब की बरामदगी हम लोगों ने की है।
ठीक है।
तो आपने सुना कि डी एस पी मनोज पांडे ने क्या कुछ कहा। उन्होंने पूरे मामले की जानकारी दी है। उन्होंने बताया कि साफ साफ कार को रिमॉडलिंग कर दिया गया था और पूरी कार को तहखाना बना दिया गया था। शराब माफियाओं का नया हथकंडा अपनाया गया था और शराब माफियाओं ने नया हथकंडा अपनाकर शराब की बड़ी बड़ी खेप भेजी जा रही है। इसका खुलासा पुलिस ने किया है। फिलहाल पुलिस आगे की कार्रवाई कर रही है, लेकिन शराबबंदी वाले बिहार में लगातार शराब की खेप आ रही है, इसे पकड़ा भी जा रहा है। लेकिन आप सोच सकते हैं जब लगातार खेप आ रही है तो पकड़ने के बावजूद शराब आ ही रही है, रुकने का नाम ही नहीं ले रहे शराब माफिया और नए नए हथकंडे अपना रहे हैं। कई बार खुलासा भी होता है। तो बने रहिए live cities के साथ। हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करिए, Facebook पेज को लाइक करिए।